साथियों, जब नेशन फर्स्ट राश्ट प्रथम इस भावना से काम होता है, तो सफलता भी जरूर मिलती है. बीते आठ वर्षों में हमने एक तरफ सरकारी फेक्ट्रियां, सरकारी डिभेंस कम्पनियों के कामकाज में सुधार किया, उनको ताकत्वर मनाया, वही दूसरी तरफ प्राइबेट सेक्टर के लिए भी दरवाजे खोले. इससे कितना लाब हुआ, वो हम HAL, हिंदुस्तां, एरोनोटेक लिमिटेड में भी देख रहे हैं. और मैं कुछ सालों पहले की चीज़ें आज याद कराना चाहता हूँ. मिडिया वालों का भी जुरूर ध्यान जाएगा. यही HAL है, जिसे बहाना बना कर हमारी सरकार पर तरह तरह के जूठे आरोप लगाए गए. यही HAL है, जिसका नाम लेकर लोगों को बढ़काने की साजी से रची गई. लोगों को उक्साया गया, पार्लामेंट के गंटे से गंटे तबाह कर दिये. लेकिन मेरे प्यारे भाईयों बैनों, जूठ कितना ही बड़ा क्यों न हो, कितनी ही बार बोला जाता हो, कितने ही बड़े लोगों से बोला जाता हो, लेकिन एक नए एक दिन वो सच के सामने हारता ही है. आच, हेल की ये हेलिकॉप्टर फेक्टरी, हेल की बड़ती ताकत, धेर सारे पुराने जूठों को और जूठे आरोप लगाने वालों का परदा फास कर रही है, हकीकत खुद बोल रही है. आज बही हेल भारत की सेनाओं के लिए आधुनिक तेजस बना रहा है, विश्व के आकर्षन का केंद्र है, आज हेल डिफेंस सेक्टर में भारत की आत्मंदिर भरता को बल दे रहा है. झाल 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 झाल